माँ नंदिनी कह रही थी कि इसको ना ऑफिस कैब से जाना पड़ेगा। उसकी डॉक्टर से बात हुई थी तो डॉक्टर ने कहा कि थर्ड ट्राइमेस्टर चल रहा है तो थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है।
ये सब डॉक्टर बोलते हैं और ये सब फालतू की बातें हैं। मेरे भी तो बच्चे हैं, पूरी प्रेगनेंसी में तीन तीन बसें बदल के जाती थी, कुछ नहीं होता है।
पर मम्मी, डॉक्टर ने बोला है प्रेगनेंसी में कुछ कॉम्प्लिकेशंस है, तो अगर उस
ये तुम ये फालतू के नखरे मुझे मत समझाओ। इस घर में जैसे चलते आया है ना वैसे ही चलते रहे तो बेहतर है। जैसे कंटिन्यू करती थी बस से वैसे ही जाओ।
माँ आज कुछ खाने में खिलवा दो। अच्छा है ना, कॉर्नर वाला प्लॉट है।
उस कॉर्नर का?
हाँ, बहुत ही बढ़िया जगह है।
तो ठीक है फिर। हाँ।
मम्मी, मैं सोच रही थी कि हम कुछ महीनों के लिए मेड रख लें।
क्यों?
वो एक्चुअली इस हालत में मुझसे काम नहीं हो पाता, बहुत मुश्किल हो जाता है, तो अब मेड आ जाएगी तो वो मेरी हेल्प कर देगी।
अरे डिलीवरी के बाद भी तो तू बेड रेस्ट पे रहेगी ना कुछ दिन, उसमें कितना खर्चा होगा? क्यों फालतू का खर्चा बढ़ाना है? मैंने भी मैनेज कर लिया था, तू भी कर लेगी।
आप बोलिए।
अरे बोल तो दिया माँ ने, ठीक ही कह रहे हैं वो। जाओ काम करो।
मिस्टर आलोक, मैंने आपको पहले ही वार्न किया था कि इनकी प्रेगनेंसी में काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस है, बट आपने फिर भी ध्यान नहीं दिया।
मैम हमने कोशिश तो की थी लेकिन।
The child is no more Mister Alok, और ये शायद आपकी कोशिशों का ही रिजल्ट है।
मैम ये आप क्या कह रहे हैं?
यस, यही सच है। I am sorry.
नंदिनी, तुम हिम्मत रखो, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा।
कुछ ठीक नहीं होगा, और ना ही मैं चाहती हूँ कि कुछ ठीक हो। इनफैक्ट मैं तुम्हारे साथ एक पल भी नहीं रुक सकती।
मतलब?
मतलब ये कि मैं ये रिलेशन ख़त्म कर रही हूँ।
नंदिनी, ये तुम कैसी बात कर रही हो?
तुमने अपनी माँ की वजह से मेरी एक बात नहीं सुनी और उस वजह से मैंने अपना बच्चा खो दिया, और मैं यहाँ पर हूँ, अकेली हूँ, सब मुझे देखने आए पर तुम्हारी माँ एक बार भी नहीं आई।
नंदिनी, लेकिन हमारा रिश्ता तो है ना।
प्लीज आलोक, मुझे फोर्स मत करो। अच्छा होगा कि तुम यहाँ से चले जाओ। प्लीज, मुझे अकेले रहना है।
नंदिनी मेरी
प्लीज यहाँ से चले जाओ आलोक।
माँ, डॉक्टर ने कहा कि मेरा बच्चा।
हाँ सुना मैंने।
कहीं जा रहे हो आप?
देख बेटा, अब इस उम्र में घर संभालना मेरे बस की बात तो है नहीं, इसलिए अब मैं तेरे बड़े भाई के घर रहने जा रही हूँ।
क्या?
हाँ, अब यहाँ पे मेरी देखभाल कौन करेगा ना, इसलिए जा रही हूँ। तू कहेगा तो कभी कभार तुझसे मिलने आ जाया करूँगी।
माँ, मैंने तुम्हारी बात हमेशा सुन सुनकर अपने बीवी बच्चे दोनों को खो दिया, और आज तुम भी मुझे छोड़कर चल दी।
तुम भी मतलब?
नंदिनी ने छोड़ दिया मुझे।
अच्छा, वैसे ठीक भी है, वो तेरे लायक थी भी नहीं।
ठीक कहा आपने, वो मेरे लायक नहीं थी क्योंकि मैं उसे डिजर्व नहीं करता।
खैर, आपको जहाँ जाना है जाइए, उसके साथ इतना गलत करने के बाद मैं अकेलापन डिजर्व करता हूँ।
For men, post-marriage, it's really, really difficult to find the right balance between the relationship with his mother or with his wife. The sooner you will find the right lines, the better it will be for the relationship. That's it for this story. See you next week. Khuda Hafiz and stay positive. If you are going through any psychological or relationship problem, then you can join our positivity group by the name of Nijo Positive. It's a community counseling group wherein you can submit your problems anonymously and people in the group will try to solve it or support you with positivity. The link is in the description below. Thank you. Bye-bye.